हेलो गाइज वेलकम बैक तो आवर चनल सिविल मेज आज सब के लिए मैं लेकर आया हूं जो हमारा ट्रेड होता है स्टेर केस के ऊपर राइजर एंड ट्रेड तो ट्रेड के लिए जो आप ग्रेनाइट की फुल मोल्डिंग या हाफ मोल्डिंग करवाते हैं कि फुल मोल्डिंग कैसे करते हैं क्या-क्या प्रोसीजर होता है चाहित में हमेट्रियल हमें यूज होगा क्या कैक्यू वेलिंट्स हमारे हिसके लिए इसके लिए तो फरस्ट टो डेया आपको स्टेंड इड भता अ beginnings हम रग सकते घचेईगा तो उसके उपर अगर हमेंक्न मोल्डिंग करानी हैं तो हमारे पर謀स के नीचे इंची हम पट्टे लगा देते हैं जिपster के लिए हमें equipment की जूर्त होती है जो material की हमें नीड होती है वह होता है epoxy hardner and दूसरा होता है material epoxy resin जो hardner होता है वो stick करने के लिए काम आती है epoxy resin होगा वो as a solvent काम करेगा जो solvent होता है guys हमारा वो solvent की property होती है कि mixture को dissolve करने में काम करता है तो जो epoxy resin होगा वो solvent का काम करेगा और जो epoxy hardner होगा वो हमारा चिपकाने के लिए करने के लिए काम करेगा एंड इन दोंको मिलाने के बाद epoxy hardner और epoxy resin को हम दोनों को mix कर देंगे और mix तो उसके लिए हमें पहले हमें फैवी क्विक हमारी ट्रेड पर लगानी है जहां पर हमारी पट्टी लगेगी हमारे नीचे वाले surface पर एंड उसके बाद जो हमने mix बनाया है epoxy hardner और epoxy resin को mix करके वह उसके ओपर अप्लाई करके हम वह डेडिंची की पट्टी रख देंगे तो फ्रेंड्स यह होता है हमारा epoxy hardner और इस वन इस आवर एपोक्सी reason जैसा कि मैंने आपको बताया था hardner इसका नाम है तो यह stiffness देने के लिए काम आता है और यह reason इसका नाम है तो यह solvent काम करता है यह हमारा डाइट कंपनी का है अरल डाइट कंपनी का फ्रों फ्रोंदी मेकर सो अरल डाइट कंपनी इसका जो code होता है गाईज XI 9100 जो hardner होता है XI 9100 यह हमेशा याद करके रखना चाहिए एक सिविल इंजीनियर को कि क्या है और जो epoxy होता है इसी कंपनी का उसका code होता है XI 100 यह कुछ चीजें हैं जो एक इंजीनियर को याद होनी चाहिए कोई भी कभी भी पूछ सकता है आपसे और पिड्लिया लाइट की हमने फ्लेक्स क्विन यूज किया है और भी कंपनी की आती है हमने इस कंपनी की ऊस्टिया इंस्टेंट एडशिव इंस्टेंट पकड़ बनाने के लिए यह से जो हम घर में फैवी की क्यूज करते है वही है बस यह थोड़ा क्वांटिटी ज्यादा इस फ्लेक्स बॉंडिंग स्पेशली मेड फॉर फ्लेक्स बॉंडिंग आल्सो बॉंड प्लास्टिक मैटल रबबर गुड लैदर एंड क्रैमिक जो हमारा एपकसी होता है वो किस-kis के लिए काम आता है काईस हम स्टैचों मेकिंग के लिए यूज कर सकते हैं जैसे की लिए रखाया है और मैं आपको भी यह हमारा मिक्टे होता है जो मैने आपको बताया था इसा होता है तो गाइज इस इस आवर ट्रेड जो हमारा 10 इंची का है एक इंची जो हमारा जाएगा ओर राइजर की जो हाइट आएगर फिकनेस यहां लग जाएगा तो वी एफ प्रोवाइड़ी आवर ट्रैड 10 इंची इंड उसके ओपर जो मैंने आपको पट्टी बताई थी है निकल के असकती और हमारा जो ट्रैड का ग्रेनाइड है वो भी टूटेगा हमारा तो गाइज इसको लगाने से पहले जहान रखें कि आपको यही लगाना है नहीं लगाना तो आपका ग्रेनाइट की कोस्टिंग इंक्रीज ही होगी कि ग्रेनाइट भी टूटेगा और आपकी यह पट्टे भी टूटेगी अगर आपको उसे अलग करना है झाल झाल प्रेट को उल्टा कर दो प्रेट को उल्टा करके हमने नीचे की फिनिशिंग कर दीए अब हमारा स्टैप आउपर की मोल्डिंग का जब हमें अलाइनमेंट चेक्टर नहीं होगी तो हमने विद्धी हैल को खावर आई हम यहां से देखेंगे आई मैं का झाल फिसे आप बड़ फसे आप बड़ से आपके हमने अब फिसे आपके बड़न यहां अब़के ऑपटो कि अलाइमेंट से करने के लिए हम साइड से देखते हैं गाइज कि अलाइमेंट चेक करने के लिए हम यहां से देखेंगे हमारा स्ट्रेट जा रहा है नहीं जा रहा कि अलाइमेंट चेक करने के लिए हम यहां से देखेंगे यह स्ट्रेट जा रहा है या नहीं जा रहा है यह हमारा कटर ब्लेट होता है आप काई है प्रेंड्स हमारे पास एक्ने जिसके अंदर हमने ब्लेड लगाया यह इसके अंदर भी लगाया है उसकी ठिकनेस हैं हमारी 105 mm यह हमारा पैक है 105 mm का में अंदर ब्लेड लगारें डिस्क यह दिस फ्लैट वील आएँगा किसी को जोबी मार्केट में जागे कह दे ना 105 mm का डिस दे दो फ्लैट वील दे दो जो सेफटी प्रिकोशन सोते है when we are using grinder for our molding purpose second हमारे plus यह blade है grinder के अंदर जो blade है वो दोनों सेम है purpose भी दोनों का सेम है पर जो first blade हमारा वो उसकी quality better है इसकी quality के अंदर difference यह है जब यह blade चलता है तो हमारा grinder जल्दी होने के chances होते हैं और हमारा grinder भी with respect to that blade जल्दी गरम हो जाता है इस blade के साथ so always use जो मैंने आपको first blade दिखाया था 105 mm का वो करें यह भी हमारा 105 mm का है ब्लस इसका जो blade का shape and shape में difference है उसकी वज़े से हमारे को जो difference है quality में वो difference आता है इंग बोथ अधियर डाइट solution एरड़ाइट epoxy hardner and epoxy reason we will fill our gaps जो हमारे gaps रह गए हैं molding के बाद उसको हमने fill किया है दुबारा again हमें fill करना पड़ेगा यह जिससे यहां पर हमारे इसमें पूरा gap रह गया तो हमने fill किया है यहां पर हमारे पास कोई gap नहीं है तो में fill करने के नीड नहीं है after molding इसको हमने fill किया है यहां पर fill किया है यहां नहीं किया है तो यह हमारा लास्ट procedure है विसको होने के बाद हम इसके ऊपर polish करेंगे after fixing of granite to the tread and molding के बारे में बता रहा था कि granite की molding कैसे होती है and guys आज का मोसम कुछ ऐसा है कि सुबह से बारिश हो रही है तो हमारा outer जो site work है वो नहीं हो सकता हमें inner site work की करना पड़ रहा है कि एंड हमारे पास यहां पर कोटा पत्थर भी है हम सथ पर कोटा पत्थर लगाएंगे एंड कोटा पत्थर कैसा लगता है वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा क्या क्या स्टेंडर्स होते हैं कैसे कैसे cutting होगी और कैसे